बच्चों आज किस लेक्षर में हम बात करने वाले हैं NCIT exercise 2.4 की तो उसका very first question क्या है? Determine which of the following has x plus 1 a factor याना कि यह जो नीचे आपको polynomial बहुपत दिये हुए हैं इन में से किसका कुणनखंड x plus 1 है किसका factor x plus 1 है तो आईए इसको solve करते हैं Now let us solve very first question very first question क्या है मेटा? xq plus x square plus x plus 1 यह आपका very first question है तो सबसे बहले स्वे solution में आप क्या करोगे? Let p of x is equivalent to xq plus x square plus x plus 1 मेटा आपने इसको let कर लिया ठीक है? और आपको यह check करना है कि इसका factor जो है x plus 1 है ठीक है? तो हमने let कर लिया let p of x is equal to xq plus x square plus x plus 1 and root of x plus 1 is minus 1 हमने इसको p of x late किया याने कि कोई polynomial x में late कर लिया और बेटा जो आपको factor दे रखा है x plus 1 उसका root क्या है? minus 1 अगर यह x plus 1 इसका factor है तो x plus 1 का root आएगा उसको इस polynomial में रखने पर यह पूरा polynomial 0 हो जाएगा मेरी बात को ध्यान से समझे बेटा यदि यह x plus 1 इन में से किसी भी factor का इन में से किसी का भी factor है तो क्या होगा? कि इस x plus 1 का हम निकालेंगे root या mole निकालेंगे ठीक है? तो जो mole है उसका मान इस x के place पर रखने पर यह पूरा polynomial हो जाना चीए 0 अगर यह पूरा polynomial 0 हो रहा है तो इसका factor है अगर नहीं हो रहा तो इसका factor नहीं है ठीक है? यह minus 2 time में हो जाएगा plus यह minus का 1 plus minus और यह plus का 1 के सार यह नी समझ में आया है? तो minus 1 का cube बेटा नीचे solve कर रहा हूं minus 1 into minus 1 यह दोनों तो plus हो जाएगा लेकिन फिर plus minus वापस हो जाएगा minus और अगर दो ही है तो minus होता है plus तो यह तो plus हो गया है यह plus और plus को इट करो और इस minus minus को इट करो तो plus 1 और plus 1 plus 2 minus 1 और minus 1 minus का 2 यह हो जाएगा पिटा यहाँ पास 0 तो p of minus 1 आके हैं पास 0 इसका मतलब क्या हो रहा है कि x plus 1 इस polynomial का factor है अगर आप x plus 1 से इसमें divide करोगे तो पूरा-पूरा divide हो जाएगा और remainder आजाएगा 0 आप चाहो तो इसको check भी कर सकते हो divide करके ठीक है तो यहाँ पर कहलेंगे hence here p of minus 1 is equivalent to 0 hence x plus 1 is a factor of p of x ठीक है अब इंदी वाले यहाँ पर क्या लिखेंगे इतना लिख लेंगे माना की p of x यह है तता इनके लिए उपर अलग से लिख रहा हूं तता x plus 1 का मूल minus 1 है ठीक है यहाँ लिख लेंगे और लिखेंगे अतह x plus 1 दिये गए भववववाद P of X का एक गुणनखंड है लिख देता हूं मैं आता है X plus 1 दिये गए बहुपद बहुपद का एक गुणनखंड है केसे गुणनखंड है क्योंकि reminder यहां पर 0 आया अगर कुछ भी बच जाता तो हम बोल देते हैं यह कि X plus 1 बेटा है इस पहले question का factor नहीं है इस polynomial का factor नहीं है और हम second वाले question को solve करते हैं यहां पर भी same to same let माना की P of X इदीक भी वेलाइंट हूँ यह जो polynomial है वो X मेस में इसलिए P of X से लेट किया हमने टीक है बटा? हमने लेट कर दिया यहां पर and root of X plus 1 is minus 1 आपको बता है कि X plus 1 का root minus 1 कैस और यह कैस बता होगा तो X plus 1 को बेटा 0 के equal में put करो यह root देदेगा आपको क्या देदेगा minus 1 यहां पर भी आपको वही concept था ठीक है? तो आप यहां put करो minus 1 तो आप सब से बढ़े लिखो के since P of X आपको बेटा इवन है कि XC power 4 plus XC power 3 plus XC power 2 plus 1 so therefore यह vich implacor के लिखो P minus 1 is equivalent to minus 1 की power 4 minus 1 की power 3 plus minus 1 का square plus का 1 ठीक है बेटा? तो यह power even number है तो यह हो जाएगा plus का 1 यह odd number है हो जाएगा minus का 1 यह even है plus का 1 और यह हो जाएगा plus का 1 ठीक है बेटा जो यह दोनों cancel हो जाएगा और यहाँ पर आजाएगा 2 ठीक है? तो हम क्या बोल देंगे? कि यहाँ P of minus 1 is not equal to 0 अतह X plus 1 P of X का एक गुणन खंड नहीं है ठीक है? यह P of minus 1 is not equivalent to 0 therefore X plus 1 is not a factor of P of X ठीक है बेटा? तो यह इस exercise 2.4 का 1st का 1st or 2nd हो गया अब हम बात करते हैं 1st के 3rd की तो हम बात करते हैं हाँ बात question number 3 की तो 1st का जो 3rd question है 1st का जो 3rd question इसको solve करते हैं तो let P of X is equivalent to X e power 4 plus 3 X Q plus 3 X square plus X plus 1 and root of X plus 1 is minus 1 X plus 1 का एक मूल का है minus 1 है ठीक है? तो since P of X is equivalent to X e power 4 plus 3 X Q plus 3 X square plus X plus 1 which implies P of X को replace करते हैं minus 1 है तो यह हो जाएगा minus 1 की traveled 4 plus 3 into minus 1 की power 3 plus 3 into minus 1 की at 2 plus minus का 1 plus का 1 यह even है तो यह हो जाएगा plus का 1 3 into यह ओडे बिटा यह हो जाएगा minus का 1 अब ही बताया था तीन बार लोगे तो minus minus plus फिर हो जाएगा minus और one के पावर तो कितनी करो आएगा तो one ये two time में मतलब प्लास हो जाएगा तो three बन जा three directly लिखे रहो हमें इसको ये हो जाएगा माइनस क्योंकि plus minus होता है minus हो रही हो जाएगा plus one ये भी बन जाएगा minus minus three plus three minus one plus one ये cancel ये cancel, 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 बजगया one आपके पावज तो remainder नहीं बजना चाहिए, अगर remainder बज गया मतलब कि यह इस polydomen का factor x plus 1 नहीं है, ठीक है, x plus 1 is not a factor of this given polydomen, since यह here लिखो, here, sorry, here, p of minus 1 is not equivalent to 0, therefore, x plus 1 is no factor of p of x, ठीक है पिटा, यहाँ, p of minus 1 0 नहीं है, यहाँ, p of minus 1 0 नहीं है, यहाँ, p of minus 1 0 नहीं है, x plus 1 दिये गए बहुपद, p of x का गुणन खंड नहीं है, यह होगा मारा question number first का third, तो बेटा, हम बात कराएं यहाँ पर question number fourth के, तो question number fourth जो है, उसका solution हम यहाँ पर लिखेंगे, सबसे पहले, let करो बेटा, let p of x is equivalent to x q minus x square minus 2 plus under root 2x plus under root 2, आपको यह given है, आपको यह determine करना है कि इन में सब जो है, following questions है, x plus 1 जो है, उनका factor है, तो आपको यह बताना है, कि क्या x plus 1 इसका factor है, तो आपने इतना लिख लिए, let p of x, फुलो में खुलेट कर लिया, and root of x plus 1 will be, क्या होगा बेटा, minus 1 होगा, के सी find करते है, x plus 1 को 0 के 1 में put करो, यह plus का 1 उदर जाके होगा, minus का 1, ठीक है बेटा, कुछ जादा है, congestrate होगया, x is equivalent to क्या होगा, minus 1, तो बेटा, यह ने लिख लिए, root इसका minus 1 होगया, ठीक है, so since of p of x, बेटा, कितना है, आपके पास, x square xq minus x square minus 2 plus under root 2, ब्रेकेड में x plus under root 2, आपको value put करना है, बेटा, minus 1 यहाँ पात, which implies, p of minus 1 is equivalent to minus 1 का q, minus minus 1 का as square minus 2 plus under root 2, x plus under root 2, sorry, x को भी put करना पड़ेगा, x ही जगे आएगा, minus 1 plus under root 2, ठीक है, तो minus 1 का q, अब even odd time में विसम संख्या है, तीन बारे तो minus कहीं आएगा, यह दो बारे तो plus कहीं आएगा, लेकिन plus minus, फिर minus हो जाएगा, अब यह minus, और यह minus multiplication में minus, minus हो जाएगा, plus 2 plus under root 2, क्योंकि 1 से multiplication से कोई effect नहीं होगा, और यह हो जाएगा, under root 2, तो p of minus 1, कितना आएगा, minus minus 1 जूड के वजाएगा, minus का 2, ठीक है, plus का 2, plus का 1 under root 2, और 1 under root 2, 2 under root 2, यह दोनों तो 0 हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचरा आपके पास 2 under root 2, एक पर फिर से आप इसको चेक कर सकते हो, 1 put करोगा पिटाएगा, यहाँ बार तो minus 1 का q, minus 1 आ रहा है, minus 1 का square, plus 1, फिर minus 1 हुआ, और यह दोनों cancel out हो जाएगे, ठीक है, अब अगर आप इसकी बात करें, तो minus 1 जैसे ही put किया, हमने, minus 1 जैसे ही put किया, minus minus होगा, पिटा, plus, और 2 plus under root 2, ठीक है, तो यह under root 2 और under root 2, 2 time होगया, तो 2 under root 2 बज़ गया, तो यहाँ पर क्या आ रहा, p of minus 1 0 की equal नहीं आ रहा, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, p of minus 1 is not equal to 0, therefore, x plus 1 is not factor of p of x, ठीक है बेटा, यहाँ पर 0 की equal नहीं आ रहा है, तो इसका factor नहीं है, तो बटा, यदि आपको मेरा यह वीडियो बसंद आया हो, तो मेरा यूट्यूब चैनल, डीवी के मैंस लासे सको like कीजिए, subscribe कीजिए, और पढ़ता रहिए, all the best.